पेट्रोल डीजल के लगातार बढ़ते दामों ने आम लोगों पर महंगाए की नई किष्ट का बोज डालने का इंतिजाम कर दिया है। महंगे डीजल से परिशान ट्रांसपोर्टर्स ने बाल बढ़ा बढ़ाने का फैसला किया है। इसके बाद रोज मरा की सामान समेथ हर तरह की सामान की कीमतों में बढ़ोतरी होना तैह है। महंगाई का जटका देरे की तयारी कर रहे हैं। ट्रांसपोर्टर्स माल भाड़े में 20% तक की बढ़ोतरी करने वाले हैं। इसके बाद तो बीते दो महीने में जारी महंगाई में चोतरफा बढ़ोतरी की आशंका है। ट्रांस्PORTERS का कहना है कि कोरोना में पहले ही डिमान्ड और कवाय काफी घटकई है आईसे में बड़ती लागत के चलते ट्रांसPORTERS के पास किराया बढ़ाने के लाबा कोई दूसरा रास्ता नहीं है यानि महंगाई से पहले से परिशान लोगों के लिए एक नया संकट खड़ा होने बाला है दूसरी करोना लेहर से घरों की बिक्री पर जादा असर नहीं हुआ है 2020 के मुकाबले इनके खरीदारों की संख्या में जोरदार उजाफा हुआ है लेकिन घर खरीदारों के लिए गुड नियूज है कि घरों की कीमतों में पिछले 6 महीनों में कमी आई है मुंबाई पूरे समय देश के चार बड़े शेरों में दाम कम हुए रियल स्टेट वार्केट के लिए 2021 के पहली 6 महीने 2020 का मुकाबले जोरदार प्रदर्शन किया है बिकरी के मामले में जनवरी से जून के दोरान आकडों में ज्यादा घरों के बिकने की बड़ी वचह पिछले साल का खराब प्रदर्शन है रियल स्टेट रिसर्च एजन्सी नाइट फ्रेंक के मुदाबिक जनवरी से जून 2021 के दोरान घरों की बिकरी 67% बढ़ी है वही नए लौंच 71% बढ़े है नाइट फ्रेंक का मानना है कि कुरोना की पहली लहर में बेहत सक्त लॉकडाउन लगा था वही इस बायर के लौकडाउन में आर्थिक गटी वीडियों पर ज्यादा असर नहीं हुआ है अगर हाला के बहुत डिपेंड करता है कि वैक्सिनेशन का स्टेटिस कैसा रहता है और इसके अलावा थर्ड वेव आती है कि नहीं आती है इसका भी एक काफी असर रहेगा लेकिन एक्स्पेक्टेशन यह है कि अब जो रिकावरी शुरू हुई है वो चलती रहेगी नॉर्थ इंडिया में जो पर्टिकुलर हमारी डेली न्सियार के मार्केट है यहाँ पे भी सरकार चे यूपी की हो, राजस्थान हो, पंजाब हो या हर्याना हो लोग स्टम ड्यूटी में रेडक्शन करें प्लस कुछ बेनेफिट्स एंड यूजर को प्रोवाइड करें फ्लाट यूजर को प्रोवाइड करें नाइट फ्रेंक के मुताबिक, जनवरी से जून में मुंबई में घरों की बिक्री 53%, पुने और कोलकाता में 74 फिजदी, बेंगलूरू में 22%, हैदराबाद में 150 प्रतिशत, इंसियार में 111 फिजदी, चिन्नाई में 93% और एहमदाबाद में 67 फिजदी बढ़ी है डेवलपर्स का मानना है कि कुरोना के आगे पस्त इस सिक्टर को मदद की दरकार है, इसके लिए राज सरकारों को स्टैंप ड्यूटी में कमी समेथ दूसरी रियायतों को देना चाहिए इस बीच एक गुड नियूज, घरों की केमतों में कमी के तौर पर भी सामने आई है नाइट फ्रेंक के रिपोर्ट के मुटाबिक मुंबई में मेट्रोपॉलिटन रिजन, पोने और चिन्नाई में घरों के दाम दो फिस्दी घटे हैं बैंगलूरू में घरों की कीमते एक फिस्दी कम हुई है जबके न्सियार और एहमदाबाद में दाम स्थिर रहे हैं वहीं हैदराबाद में कीमते एक फिस्दी और कुलकाता में तीन परसेंट बढ़ी है इन आकड़ों से रियल स्टेट मार्केट को भले ही सुकून मिला है लेकिन आगे की चाल महंगाई ब्याजदरों के स्तर और अर्थव्यवस्था पर निर्भर करेगी अगर इन में से कोई भी गणित बिगड़ा तो फिर घरों की बिक्री को जटका लग सकता है अधित के राणा आज तल